नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। साथियों, यदि आप चैनल पर पहले बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बने बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट वीडियोस Divyang Scooty से रिलेटेड हो, चाहे दिव्यांग आरक्षण, दिव्यांग पेंशन या अन्य प्रतियोगी परीक्षा हो, हर एक टाइप से रिलेटेड हमारे इस चैनल पर वीडियोस अपलोड होते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वरना कोई बात नहीं है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम एक यूनिक टॉपिक, एक छोटी से आ, मतलब यूँ कहें कि शंका को दूर करने वाले हैं। वीडियो में हम बात करेंगे कि Divyang Scooty Yojana 2023 के जो फॉर्म शुरू होने वाले हैं, हो ही जाएंगे नॉर्मल आप प्रॉब्लम, मतलब कई भाई गुजरे अभी तो हुए नहीं हुए नहीं हो जाएंगे बिल्कुल। हालांकि इस टॉपिक पर मुझे वीडियोस बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कई भाई बोलेंगे अभी तू करना क्या चाहता है, इतने छोटे छोटे एक एक टॉपिक पर वीडियो क्यों बना रहा है, लेकिन मैं इसलिए बना रहा हूँ। हालांकि ये मैं जब वीडियो बनाता हूँ तो ये बात तो मैं कह चुका हूँ, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन फिर भी मैंने आत्मसंतुष्टि ऐसे वीडियो बना रहा हूँ, कोई इसे अन्यथा ना ले आप कि आप उम्र कितनी चाहिए। भाई इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, Divyang Scooty के जो फॉर्म भरवाएंगे उसमें उम्र का क्या फंडा है, कितनी उम्र वाले दिव्यांग है जो फॉर्म भर सकते हैं, मिनी मैक्सिमम उम्र कितनी है और मिनिमम एज कितनी है और मैक्सिमम एज कितनी है, कितनी कम उम्र चाहिए और कितनी ज़्यादा उम्र चाहिए, सभी बात हम उम्र से रिलेटेड ही इस वीडियो में बात करेंगे Divyang Scooty Yojana 2023 में। तो चलिए साथियों, हम देखते हैं एक छोटे से वीडियो के माध्यम से। देखिए साथियों, इस वीडियो में हालांकि बार बार कहने से कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी मतलब आत्मसंतुष्टि के लिए कहा ना, तो इस वीडियो में जो हम Divyang Scooty में रिलेटेड बात करने वाले हैं वो केवल और केवल उम्र से रिलेटेड बात करने वाले हैं, उम्र से रिलेटेड ही बात करने वाले हैं, अर्थात एज से ही रिलेटेड बात करने वाले हैं। क्योंकि क्या कई बार क्या होता है कि अलग अलग बार अलग अलग कुछ ना कुछ हो जाता है और अलग अलग बार उम्र के कम होने की वजह से रिजेक्ट हो जाता है फॉर्म, उम्र ज़्यादा होने की वजह से फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, हमें उम्र का अंदाज़ा सीधा नहीं लगता, आ, इस डॉक्यूमेंट में हमें प्रॉब्लम आ जाती है, इसलिए ऐसी नौबत नहीं आई, इसलिए हमें ये वीडियो बना रहा हूँ उम्र से रिलेटेड। मुख्यमंत्री Divyang Scooty Yojana 2022 में उम्र का क्या है जो फंडा है। साथियों सुनिए, मुख्यमंत्री दिव्यांग योजना की जो गाइडलाइन है Divyang Scooty की, उसमें सबसे कम अगर हम उम्र की बात करें कि कितनी उम्र सबसे कम चाहिए, यदि आपकी उम्र 18 से कम है, 17 साल और 9 महीने भी यदि आपकी उम्र है तो आप इसमें जो है फॉर्म भरने को तो भर देंगे, लेकिन आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए यदि आपकी उम्र 18 साल है, 18 साल से ऊपर की बात करेंगे, लेकिन मिनिमम कम से कम 18 साल की यदि आपकी उम्र है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। सब में अठारह ही है, तो सबसे मैक्सिमम कितनी चाहिए, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तो क्या होता है कि शायद यहाँ पर समझिए, दो हज़ार स्कूटियाँ, दो हज़ार स्कूटियाँ जब दी थी 2021 में, तो उस समय मैक्सिमम मिनिमम जो आयु थी वो 18 से लेकर जो है 29 साल तक के थे, यानी कि केवल केवल युवाओं को 2000 स्कूटियाँ दी थी। 18 से लेकर 29 साल की जिसकी उम्र थी उनको स्कूटियाँ दी थी, यानी बिल्कुल युवाओं को दी थी, है ना। उसके बाद 2022 में स्कूटियाँ 5000 स्कूटियाँ दी थी, तो इसमें सबसे कम उम्र थी 18 से, है ना, 18 ही है। 18 से लेकर 45 साल तक की, यानी युवाओं से थोड़े जो थोड़े मतलब कहते हैं ना किशोरावस्था से भी ऊपर, है ना, यौनावस्था जो मतलब एकदम युवाओं को स्कूटियाँ दी थी, बिल्कुल नौजवानों से भी ऊपर, यानी कि 18 से लेकर 45 वर्ष तक जिसकी उम्र थी उसे ऊपर वालों को स्कूटी नहीं दी थी। और 18 से। अब रही बात 2023 की, 2023 में इस साल उम्र का क्या फंडा है, तो सबसे कम उम्र 18 चाहिए और सबसे ज़्यादा की अगर बात करें तो एक अच्छा खासा मतलब निर्णय लिया ना, 60 साल तक के जो दिव्यांग है, 2021 में 18 से लेकर 29 साल तक के उम्र वालों को लिया था, 2022 में 18 से लेकर 45 वर्ष तक के दिव्यांगों को फॉर्म भरने में लिया था, स्कूटियाँ दी थी। और इस साल 18 से लेकर कम से कम 18 और सबसे ज़्यादा यानी कि मैक्सिमम जो एज रखी गई है वो आपकी बार 60 रखी गई है, अर्थात 60 वर्ष तक के जो भी दिव्यांग भाई बहन जो भी हमारे हैं साथीगण जो भी है पर्सन्स लोग व्यक्ति 60 साल तक के जो दिव्यांग भाई बहन है वो फॉर्म भर सकते हैं, जिनकी मैक्सिमम जो आयु है उन 60 साल हो गई, बहुत होती है 60 साल। अब सत्तर, इकसठ, पैंसठ, पिचहत्तर, अस्सी साल वाले दिव्यांगों को स्कूटी देना मेरे हिसाब से तो आ, मेरे अकॉर्डिंग मतलब अनुभव कहते हैं कि मतलब वो फिर हिम्मत नहीं देती है ना, क्योंकि एक तरफ से दिव्यांग और दूसरी तरफ से बुजुर्ग हो जाते हैं, 60 से ऊपर तो बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो जाते हैं ना, तो फिर स्कूटी में कंफर्टेबल नहीं रहते। इसीलिए उन्होंने सबसे मैक्सिमम जो डेट मतलब एज रखी है, डेट ऑफ बर्थ रखी है, वो 60 साल तक रखी है, एक अच्छी खासी है, यानी कि 18 से लेकर 60 साल तक के दिव्यांग जो है वो फॉर्म भर सकेंगे। अब बात आती है जब ये फॉर्म भरेंगे तो आपको जो है एज से रिलेटेड इसके बीच ही 18 से लेकर 18 से लेकर 60 साल तक ही आपकी आयु होनी चाहिए और इसके लिए आपको प्रूफ देना होगा, यानी आपकी जन्म तारीख जिस पर लिखी हो, by the way for example Aadhaar card, Aadhaar card पर आपकी जन्म तारीख लिखी होती है तो वो आपके डॉक्यूमेंट चाहिए। आपको प्रूफ देना होगा कि आपकी कितनी उम्र है, क्या आपकी उम्र 18 से नीचे नहीं है, मतलब 18 तक ही उम्र है आपकी और 60 साल से ऊपर तो नहीं है। ये साबित करने के लिए आपको जो है अपनी जन्म तारीख का जन्म प्रमाण पत्र भी देना होगा। जन्म प्रमाण का मतलब जिस पर तारीख लिखी हुई होती है, Aadhaar card for example, Aadhaar card पर आपकी जन्म तारीख आती है तो 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 60 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। एक अच्छी खासी मतलब डेट दे दी इन्होंने। तो इस वीडियो में हमने जाना कि कितनी उम्र का क्या फंडा है। उम्मीद करता हूँ कि एज से रिलेटेड, उम्र से रिलेटेड आपके सारे डाउट दूर हो गए होंगे। ठीक है ना साथियों, कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।